नशकार एकबड़ प्पेट चुनावे नगरी में आप सभी का स्वागट है और मैं हूँ साक्षी शर्माप के साथ आज हम बात करेंगे उस विदानसबा सीट के बारे में जिसे बीजीपी का गढ़ माना जाता है आज हम बात करेंगे रानिवाडा विदानसभा सीट के बारे तास्तान में 25 नॉवंबर को विदानसभा चुनाव होने वाले हैं और 3 दिसंबर को परिणाम खुशित हो जाए एक तरफ जहां बीजेपी मिशन राजस्तान को लेकर पूरी तरह से कमर कश चुकी है तो वहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस ने सरकार रिपीट को लेकर पूरी ताकत जुग दी रानिवाडा विदानसभा सीट पर कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों ही पार्टियों ने उमीदवारों की घूशना कर दी कॉंग्रेस ने यहां से रतन देवासी को फिर से मोका दिया है तो बीजेपी ने नाराइण सिंग देवल को फिर से मैदान होता रहा है सियासी मायने में रास्तान की रानिवाडा विदानसभा सीट कापी एहमियत मानी जाती है यह सीट लगातार भाजपा का गड रही है रानिवाडा विदानसभा सीट से लगातार दो बार भाजपा के नाराइण सिंग देवल विधायक चुने जा चुके है रानिवाडा सीट के 2018 के चुनाओं के अगर बात करें तो यहां बीजेपी के नाराण सिंग देवल ने 3,405 मतों के अंतर से कॉंग्रेस के रतन देवासी को हरा कर जीत दर्ज की थी 2018 के चुनाओं में यहां कॉंग्रेस नेता रतन देवासी को 85,482 मोट मिले तो वहीं बीजेपी नेता नाराण सिंग देवल ने 88,887 वोट हासिल कर जीत दर्ज की थी रानिवाणा विदानसभा सीट पर बीजेपी का दबदबा है और वर्तमान में यहां नाराण सिंग देवल विदायक है रानिवाणा विदानसभा शेत्र के राजनीतिक इतिहास की बात करें तो 1985 में यहां से निर्दलिया अर्जुन सिंग देवडा विदायक चुने गए थे और 1990 में कॉंग्रेस से रतना राम चौधरी ने जीत दर्ज की थी महीं 2008 में कॉंग्रेस के रतन देवासी यहां से विदायक चुने गए इसके बाद 2013 में भाजपा से नाराण सिंग देवल इस सीट पर काबिच हुए 2018 में भी भाजपा से नाराण सिंग देवल ने लगातार दूसरी बार जीत दर्ज की और विदायक चुने गए न बात करें रानेवाडा विदानसबाज शेथ में जाती है समय करन की तो यहां 2,70,000 के आस पास मद दाता है रानेवाडा विदानसबाज सीट OBC भावल ने सीट है राजपूद भ्रामन और रावना राजपूद भी यहां पर प्रभाव रखते हैं अब बात करते हैं यहां के 2023 के चुनाओं के उमिद्वारों के बारे कॉंग्रेस प्रितियाशी रतन देवासी की बात करें तो उन्होंने 1977 में सिरोही जिले के NSUI जिला अध्यक से राजनिती की शुरुआत की थी फिर 2008 में रानिवारा से चुनाओं लड़कर जीत हासिल वे सरकारी उप मुख्य सचे तक भी रहे हैं अब बात करते हैं बीजेबी प्रितियाशी नारेंट सिंग देवल लगाता रानिवारा से दो बार विधायक बने और वरत्मान में भी वो विधायक बे 2010 से 2014 तक जालोर जिलादक्ष भी रहे रानिवारा विधानसवा सीट राजसान की महत्पून विधानसवा से इस बार रानिवारा विधानसवा सीट के परिणाम किस पार्टी के पक्ष में होंगे ये तो जनता तैकरें अभी के लिए इतना ही अगड़ी बार फिर मिलते हैं एक और विधानसवा सीट के राजनित्विक संभी करन को लिए तब तक के लिए नमस्कार